हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vivek Singh Rathore है एंड मैं आपको इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ के थ्रू DIGITAL ELECTRONICS सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ। DIGITAL ELECTRONICS में अभी तक हम लोग 11 लेक्चर कंप्लीट कर लिए हैं, लगभग एक एक घंटे के 11 घंटे कंप्लीट कर लिए हैं और 11 घंटों में मैंने आप लोगों को मेजर पोर्शन इसका कंप्लीट करा दिया है। ठीक है, जो भी आपका बुलियन अलजेब्रा हो गया, के मैप हो गया, आपका डेटा रिप्रेजेंटेशन हो गया, नंबर सिस्टम हो गया और आपका कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट्स हो गया, लॉजिक गेट्स हो गया, ये मोस्टली ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। अगर आप नहीं देखें तो आप प्रीवियस लेक्चर एक बार विजिट कर लें, ठीक, वहाँ से आप आएंगे तो आपको ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। और मैं मोस्टली सारे क्वेश्चंस भी करा रहा हूँ जो जिस मॉडल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज वैसे आप जब देखेंगे तब ये वीडियो अलग दिन होगा, लेकिन आज का दिन दिवाली है। हैप्पी दिवाली सभी को मेरे तरफ से। और आज के दिन भी अभी लगभग अगर आप टाइम देखें तो अभी साढ़े आठ बज रहे हैं, आ, घर में पूजा भी चल रही है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जितना हो सके जल्दी से जल्दी हो सके ये DIGITAL ELECTRONICS सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ा के कंप्लीट किया जाए। तो मैं डेडिकेटेडली आप लोगों के लिए अभी यहाँ पे बैठ के लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप जहाँ पे भी होंगे, जब भी होंगे, इस वीडियो को देखेंगे तब आप आ, उसके कंसर्न को समझ पाएंगे कि कंसर्न इस वीडियो लेक्चर सीरीज ये मतलब क्यों आ, क्यों इतना मैं डेडिकेटेड हूँ, ताकि आप लोगों का जो पढ़ाई है वो अच्छा हो सके अगर ये वीडियो लेक्चर आपको हेल्पफुल लग रहा होगा तो। ठीक, तो चलिए आज का लेक्चर हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज के लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वो है आपका सीक्वेंशियल, ठीक है, SEQUENTIAL LOGIC CIRCUIT। ओके, ये आप लोगों को याद होगा कि मैं कॉम्बिनेशनल के समय में आप लोगों को एक बार कंपैरिजन पढ़ाया था कि क्या कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट क्या होते हैं और SEQUENTIAL LOGIC CIRCUIT क्या होते हैं। ठीक, अब हम लोग <clears throat> SEQUENTIAL LOGIC CIRCUIT में अगर आपको मैं याद दिलाऊं तो कुछ कुछ चीज़ें आप एकदम याद रखिएगा कि इस टाइप के सर्किट्स में क्या होता है कि आपका जो आउटपुट आता है उसको, उसका कुछ पार्ट इनपुट को दिया जाता है और फिर आउटपुट आता है। मतलब इसमें जो आउटपुट आता है, ठीक है, इसका जो आउटपुट है वो कहीं ना कहीं प्रेजेंट इनपुट पे तो डिपेंडेंट है ही, ठीक, प्रेजेंट इनपुट जो अभी दिया गया है उस पे वो डिपेंडेंट है, लेकिन कहीं ना कहीं वो पास्ट जो पिछला इनपुट दिया था उससे जो आउटपुट आया था वो भी आया है, तो ये पास्ट आउटपुट पे भी डिपेंडेंट है। ठीक, पास्ट आउटपुट पे भी इसका डिपेंडेंसी होता है। इसमें आ, याद रखिएगा कि इसमें कुछ फीडबैक आता है आउटपुट की तरफ से इनपुट की तरफ, ये चीज़ आप याद रखिएगा। और आ, आपको ये भी याद रखना है कि अगर पास्ट आउटपुट पे डिपेंडेंट होता है तो कहीं ना कहीं ये मेमोरी के लिए बहुत यूजफुल है, क्योंकि चीज़ों को स्टोर करके रख रहा है, तो मेमोरी पर्पस के लिए SEQUENTIAL LOGIC CIRCUITS का इस्तेमाल ज़रूर करेंगे। तो यहाँ तक अगर आप लोगों को पहले भी समझ में आ गया होगा तो अब इसके आगे बढ़ते हैं और हम लोग देखते हैं कि इसमें सबसे पहला जो डिवाइस हम लोग देखने वाले हैं वो है फ्लिप फ्लॉप्स। क्योंकि मेमोरी की बात की है तो मेमोरी में जो सबसे बेसिक मेमोरी स्टोर करने वाला एलिमेंट होता है, <clears throat> जो जैसे अपन बहुत सारे बिट, किलोबाइट, अब जैसे हम जी जीबी में बात करते हैं, एमबी, टेराबाइट वगैरह वगैरह बात करते हैं। एक बाइट आपको पता होगा, आप सभी को मेरे ख्याल से हम पता होगा कि जो सबसे पहला एक जो होता है वो होता है बिट, है ना, बिट, चाहे वो ज़ीरो हो चाहे वो वन हो, ये दोनों मिला के बिट कहलाता है। जब ये चार हो जाते हैं, चार बिट हो जाते हैं, तो ये क्या बन जाते हैं, ये बन जाते हैं निबल, ठीक, निबल। अच्छा, और ये जब फिर चार और चार मिला के जब आठ बनते हैं तब ये बनते हैं आपका बाइट, ठीक। तो एक बिट से शुरू होती है, निबल तक जाती है, फिर यहाँ पे बाइट आता है। और <clears throat> 1024, ठीक है, 1024 बाइट बराबर होता है वन किलो किलोबाइट, ठीक है, वन सॉरी, पहले तो आपको ये याद रखना है 1024 बिट, ठीक, 1024 बिट बराबर एक किलो बाइट होता है, ठीक, नहीं सॉरी, एक 1024 बाइट बराबर एक किलो बाइट होता है, ठीक। और एक बाइट का तो आप समझ ही गए हैं कि कितने आठ बिट होते हैं, ठीक। यहाँ पे सॉरी, इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, 1024 बाइट बराबर एक किलो बाइट। एक्चुअली ये 1024 वाला जो संख्या है वो अपन के या उसमें आगे दर्शाएंगे, मतलब ten to the power three वाला नंबर में हम लोग दर्शाएंगे। जैसे आपको मैं बता देता हूँ, मान लीजिए 1024 किलो बाइट है, ठीक, किलो बाइट, तो अब ये खुद टेन टू पावर थ्री में ये, तो यहाँ पे आ जाएगा टेन टू पावर सिक्स, तो आप इसको बोल सकते हैं वन एम बी, ठीक, वन मेगाबाइट। तो वन मेगाबाइट बराबर one zero two four K B होता है। आप one zero two four M B करेंगे तो आपको मिलेगा वन जी बी, ठीक, और one zero two four G B करेंगे तो आपको मिलेगा वन टी बी, टेराबाइट। तो आ, आपको कहाँ से शुरू हो रही थी कहानी, बिट से आगे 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 आगे, ठीक, अच्छी बात है। आपको याद है कि वन टेराबाइट जो अगर हम लोगों को स्टोर करना है तो हम कहाँ कर सकते हैं, आप हार्ड हार्ड डिस्क वगैरह में स्टोर कर सकते हैं। इतनी बड़ी जो है वो आपका हार्ड डिस्क में आ जाएगा, स्टोर हो जाएगा। मैग्नेटिक मेमोरी में के तरीके से अपन हार्ड डिस्क में स्टोर करते हैं। आप जनरली जीबी वगैरह तक में अगर आप जाएं, सेवन हंड्रेड एम बी तक जाएं या एक आध जीबी तक जाएं तो आपको ऑप्टिकल डिस्क वगैरह भी मिल जाते हैं। आपको ऑप्टिकल डिस्क में इतनी वैल्यूज़ जनरली सीडी वगैरह में आप देखेंगे सेवन हंड्रेड एम बी तो स्टोर हो ही जाता है, और आप डीवीडी वगैरह में जाएंगे तो ज़्यादा, थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है। अच्छा, और उसके बाद किलोबाइट वगैरह में जाएंगे तो किलोबाइट तो आपको नॉर्मल कैश मेमोरी में भी मिल जाता है। मेमोरी का अगर आप पता होगा आपको तो मेमोरी का एक हायरार्की होता है, ठीक, मेमोरी का एक हायरार्की होता है जिसमें सबसे छोटी मेमोरी होती है रजिस्टर्स, उसके बाद जो मेमोरी होती है वो होती है कैश मेमोरी, फिर जो मेमोरी होती है वो होती है प्राइमरी मेमोरी, और फिर जो मेमोरी होती है वो सेकेंडरी मेमोरी होती है। आप कंप्यूटर वगैरह में पढ़े होंगे बचपन में, तो रजिस्टर्स जो होते हैं, आप इतना पढ़े होंगे, लेकिन अब अंदर की बात है, जैसे सेकेंडरी मेमोरी होती है जो <clears throat> आपकी फ्लैश मेमोरी हो गई, पेन ड्राइव वगैरह हो गया, आपके सी डी, डी वी डी, आपका जो ऑप्टिकल डिस्क हो गया, मैग्नेटिक डिस्क हो गया, ये सब यहाँ पे आ जाता है। आपकी जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो रैम रोम होती है, वो प्राइमरी मेमोरीज होती हैं, ठीक है। तो आपका रैम रोम हो गया। उसके बाद आपका कैश मेमोरी हो गया। कैश मेमोरी उससे कम होती है कैश मेमोरी, मतलब जनरली क्या होता है कि कुछ आ, जो चीज़ें बार बार यूज़ आती रहती है, कंप्यूटर प्रोसेसर क्या करता है उनको कैश मेमोरी डाल देता है, ताकि एक बार हिट करे तो <clears throat> वहाँ पे अगर उसको मिल गया तो हम लोग बोलते हैं हिट हो गया। और अगर वहाँ कैश मेमोरी में अगर उसको वो डेटा नहीं मिला जो बार, तो वो फिर जाता है मेन मेमोरी के पास। तो मेन मेमोरी आपका प्राइमरी रैम हो गया, आपका ये सब मेन मेमोरी हो गया। तो आपका कैश मेमोरी बहुत कम स्पेस का होता है। जैसे आप मान के चलिए कि आ, जैसे अपन पैसा रखते हैं, पैसा वॉलेट अपन एक क्या हो गया आपका बैंक में अपन पैसा रखते हैं, बैंक आपका सेकेंडरी मेमोरी हो गया, ठीक। प्राइमरी मेमोरी आप मान के चलिए कि आप वॉलेट में अपने जेब में पैसा रख लिए, तो आप मतलब जेब नहीं अपने वॉलेट में आप पैसा रख लिए, तो आपका मेन मेमोरी हो गया, प्राइमरी मेमोरी। और आप जैसे मान लीजिए शर्ट है तो शर्ट का जेब रहता है, ठीक, तो वहाँ पे अगर आप पैसा रख लिए तो वो है आपका कैश मेमोरी। आप पूरा सारा पैसा तो अपने जेब में नहीं रख सकते, ठीक है, सारा पैसा वॉलेट में भी नहीं रख सकते, तो आपको बैंक बैंक में जाना पड़ता है। तो बिल्कुल वैसा ही है कैश मेमोरी टाइप का कि ये छोटू सा जेब है जो आ, जो बार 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 यूज़ आता है, अपन उसको जेब में रख लेते हैं। वैसे जो बार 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 यूज़ आता है उस वो कैश मेमोरी में चला जाता है। तो कैश मेमोरी बहुत ज़्यादा नहीं होता, इसकी जो रेंज होती है वो किलोबाइट्स में होती है। जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो आपका एम बीज वगैरह में होता है, और आपका सेकेंडरी मेमोरी होता है वो जी बीज में होता है। और रजिस्टर क्या होते हैं, रजिस्टर बहुत छोटे-छोटे मेमोरी होते हैं, मतलब छोटे-छोटे मेमोरी मतलब ये ऐसे बिट्स में होते हैं इसमें, ठीक है, इसमें बिट्स में स्टोर होते हैं। आठ बिट हो गया, सोलह बिट, थर्टी टू बिट, ऐसे सिक्सटी फोर बिट, ये रजिस्टर बिट्स में होते हैं। तो इसमें जो आ, मतलब जो स्टोर होगा वो आठ बिट हो गया मान लीजिए, तो बिट बिट करके स्टोर होता है। और एक बिट को स्टोर कराने के लिए, है ना, एक बिट, भाई यहाँ पे बिट स्टोर है तो एक बिट, दो बिट, तीन बिट, चार बिट, तो ऐसे बिट स्टोर है। तो बिट स्टोर कराने के लिए जो डिवाइस लगता है उसको हम लोग फ्लिप फ्लॉप कहते हैं, ठीक, उसको फ्लिप फ्लॉप बोलते हैं। तो ये कहानी में आपको इतना सारा लंबा चौड़ा कहानी इसीलिए बताया ताकि आपको एकदम बेस लेवल तक लेके जाना था कि भैया जो एक बिट स्टोर होता है वो फ्लिप फ्लॉप में होता है। ऐसे फ्लिप फ्लॉप फ्लिप फ्लॉप बने रहते हैं तब रजिस्टर बनता है, और ऐसे ये सब मिला मिला के अपन बनाते हैं कैश मेमोरी, और इसको बड़ा करते हैं तो प्राइमरी मेमोरी, और बड़ा करते हैं तो सेकेंडरी मेमोरी। ये पूरा सेगमेंट है। इसका सबसे जो स्मॉलेस्ट एलिमेंट है जिसमें मेमोरी हम लोग स्टोर करते हैं वो है आपका फ्लिप फ्लॉप। तो चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, फ्लिप फ्लॉप पढ़ते हैं, ठीक है।
हम्म, तो फ्लिप फ्लॉप वाला सेगमेंट हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यहाँ पे लिख देता हूँ आपको फ्लिप फ्लॉप। हम्म, देखिए फ्लिप फ्लॉप क्या है। फ्लिप फ्लॉप एक बेसिक मेमोरी एलिमेंट है, ठीक है, बेसिक मेमोरी एलिमेंट। इसका मतलब ये है कि आ, जो सबसे बेसिक मेमोरी का सबसे बेसिक पार्ट है वो फ्लिप फ्लॉप है, ठीक। इसमें आप लोगों को मैंने बताया कि कितने बिट स्टोर हो सकते हैं, तो सिर्फ ये वन बिट को स्टोर कर सकता है। ये बात को याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन कई बार आपके IES वगैरह में तो पूछे जाते हैं कि flip flop can store how many bits, तो सिर्फ वन बिट को ये स्टोर कर पाता है, ठीक। <clears throat> हालांकि इसके पास दो टाइप का आउटपुट होता है, एक क्यू होता है, एक क्यू बार होता है, लेकिन आप ये मान के चलिए कि क्यू ही जो है इसका आउटपुट होता है, वो तो क्यू बार उसका इन्वर्स होता है। तो फ्लिप फ्लॉप में क्यू में दो स्टेट आ सकते हैं, या तो क्यू वन हो सकता है या तो जीरो हो सकता है, मतलब दो स्टेबल स्टेट में इसके आउटपुट आते हैं, ठीक। टू स्टेबल स्टेट मतलब या तो इसका आउटपुट पूरा वन हो सकता है या तो जीरो हो सकता है, दो स्टेबल स्टेट में इसका आउटपुट आता है, ठीक है। और इसी वजह से इसको हम लोग बोला जाता है बाई स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर। तो बाई स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर अगर आपको कोई बोलता है तो बाई स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर बिल्कुल आपको अगर लॉजिक गेट्स वाला याद होगा तो आपको मैं बताया था कि दो बार नॉट GATE आप कनेक्ट कर लीजिए, उसको आउटपुट से ले जाइए, तो ये क्या बन जाता है, जीरो का वन होगा, वन का जीरो होगा, और ये जीरो बार बार जीरो जीरो ही स्टोर करता जाएगा। अगर यहाँ वन कर देंगे तो ये वन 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 ही स्टोर करता जाएगा। तो आ, दो ही स्टेबल स्टेट है, या तो जीरो पे ही रह जाएगा या तो वन पे ही रह जाएगा, दो स्टेबल स्टेट है, इस वजह से इसको बाई स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, इसमें जो दो आउटपुट होते हैं, इसके दो आउटपुट होते हैं, एक क्यू आता है एक क्यू बार आता है, दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट फॉर्म पे रहते हैं, ठीक। अच्छा, अब इसमें आ, हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है। जब फ्लिप फ्लॉप पढ़ेंगे तो फ्लिप फ्लॉप से पहले हम लोग लैच पढ़ेंगे, ठीक। लैच, तो लैच हम लोगों को देखना है, तो इसमें देखिए एस आर लैच होता है, <clears throat> एस आर लैच, ये दो आ, GATE से अपन पढ़ेंगे। नैंड GATE से हम लोग एस आर लैच को पढ़ने वाले हैं और नॉर GATE से भी हम लोग एस आर लैच को पढ़ेंगे। <clears throat> उसके बाद हम लोगों को क्या क्या देखना है, उसके बाद हम लोगों को देखना है कि जब फ्लिप फ्लॉप में आएंगे तो हम लोगों को एस आर फ्लिप फ्लॉप देखना है, एस आर फ्लिप फ्लॉप। फिर इसके आगे हम लोग देखेंगे जे के फ्लिप फ्लॉप, ठीक। उसके बाद हम लोग देखेंगे डी फ्लिप फ्लॉप, जिसको हम लोग डिले फ्लिप फ्लॉप बोलते हैं, और एक होता है टॉगल फ्लिप फ्लॉप, जिसको हम लोग टी फ्लिप फ्लॉप बोलते हैं। तो ये चार फ्लिप फ्लॉप हम लोग मेनली इस पूरे सेगमेंट में देखने वाले हैं और लैच देखने वाले हैं, नैंड और नॉर का लैच, ठीक है।
फिर हम लोग ये देखने वाले हैं इसके बाद इस पूरे चैप्टर में कि अगर आपके पास मान लीजिए आप मार्केट से कोई एक फ्लिप फ्लॉप खरीद के ले आए, एस आर फ्लिप फ्लॉप लेके आ गए और आपको उसको जेके बनाना है, ठीक, मतलब या फिर आपको जेके है और आपको टी फ्लिप फ्लॉप बनाना है, तो इन लोगों का जो कन्वर्जन है आपस में कि कैसे अपन एक फ्लिप फ्लॉप से दूसरा फ्लिप फ्लॉप बना सकते हैं, वो हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। और फिर हम लोग ये बीच में ये भी देखेंगे कि मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप क्या होता है, मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप। तो ये सारा सेगमेंट हम लोग इस चैप्टर में कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वो है आपका एस आर लैच, ठीक, एस आर लैच। ओके, अब देखिए आप लोगों को एस आर लैच के बारे में बताने से पहले आप लोगों को मैं बेसिक जो हम लोग का सर्किट था वो बाईस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर का वो आपको बता देता हूँ। आपका ये आ, दो नॉट GATE था, ठीक, ये आपका दो नॉट GATE, ठीक। अब इसको क्या किया अपन, इसका जो आउटपुट आया उसको हम लोग क्या इसके इनपुट से कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अच्छा, आ, क्या ये बिल्कुल वैसा ही है कि आप यहाँ पे एक नॉट GATE दे रहे हैं और इसका जो आउटपुट है वो किसी और नॉट GATE में है, तो इसका आउटपुट को अपन एक काम करते हैं ऐसे लेके किसी और नॉट GATE में डाल देते हैं। अभी तक वो ये वही सर्किट है, एक नॉट GATE है, उसका जो आउटपुट है उसका आउटपुट को हम लोग दूसरे नॉट GATE के इनपुट के साथ कनेक्ट कर दिया उसका आउटपुट। फिर इसका जो आउटपुट है वो पहले वाले नॉट GATE के इनपुट बना दिए, तो पहले वाले नॉट GATE का अपन इनपुट बना दिए। क्या ये वही है जो हम लोग देख रहे हैं? हाँ बिल्कुल ये वही है। यही सर्किट को हम लोग कुछ इस फॉर्म पे बना सकते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग क्या समझे थे, हम लोग यही समझे थे कि यहाँ से अगर जो इनपुट को रिमूव कर दिया जाए, मान लीजिए यहाँ से अपन ज़ीरो दे रहे थे तो यहाँ पे अपन क्या कर रहे थे, मान लीजिए ज़ीरो दे रहे थे तो ज़ीरो का वन हो रहा था, वन का ज़ीरो, और ये यूं ही चलता चला जा रहा था। भले आप ये वाला इनपुट हटा भी देते तो भी ये ज़ीरो जाता, फिर वन होता, फिर अपने आप ज़ीरो हो जाता, फिर ये ज़ीरो जाता, ऐसे चलता चला जाता। इनपुट हटाने के बाद भी डेटा इसमें स्टोर हो रहा है, ठीक है। बट इसमें एक प्रॉब्लम है, but the problem is whenever we have to give new input, जब भी हमको नया इनपुट देना है, ठीक है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, हर बार ये जो कनेक्शन है इसको ओपन करना पड़ेगा, इस कनेक्शन को ओपन करना पड़ेगा और कनेक्शन ओपन कर करके हमको नया इनपुट देना पड़ेगा, जो कि थोड़ा सा फिजिबल नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं, नॉट GATE से हम काम नहीं चला पाएंगे, तो हम लोग अब नैंड और नॉर से ट्राई करते हैं कि नैंड से क्या बन सकता है या नॉर से बन सकता है। तो हम लोग अब एक सर्किट बनाने वाले हैं। अभी आप सिर्फ इतना याद रखो कि हम लोग क्या बना रहे हैं, एक बाई स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर जो डेटा को स्टोर करके रख सके। नॉट GATE में बन नहीं पाया क्योंकि नॉट GATE में बार बार इनपुट को खोल खोल के उसको देना पड़ रहा था। तो हम लोग नैंड GATE में चलते हैं, नैंड GATE में, और नैंड GATE का क्या करते हैं हम लोग, आ, ऐसे ही एक सर्किट लेते हैं। लेट सपोज कि ये उसमें जो इनपुट दिया हुआ था नॉट GATE के बजाय वो आपका नैंड GATE में दे दिया इनपुट, ठीक। और इसका जो आउटपुट है, इसका आउटपुट आप किसी दूसरे के साथ कनेक्ट कर दो, ठीक, दूसरे के साथ कनेक्ट कर दो, ये आपका और ये, ठीक। और इसका जो आउटपुट है वो आप आ, इसके इसके साथ कनेक्ट कर दो, ठीक, ठीक है। और इसके लिए भी एक इनपुट दे दो, आप यहाँ पे एक इनपुट दे दिए, ठीक। आ, इसका नाम हो गया, लेट सपोज कि इसका इनपुट है, लेट सपोज एस है और ये आर है, ठीक। दो कोई भी नाम आप दे सकते हैं, अभी एस आर नाम दे देते हैं, एस आर दो इनपुट है, ठीक। <clears throat> इसका जो एक इनपुट है वो इसके आउटपुट से है और इसका जो इनपुट है वो इसके आउटपुट से है। इसका जो आउटपुट है उसको अपन बोल लेते हैं कि इसका जो आउटपुट आया वो आया क्यू और उसका एक कॉम्प्लीमेंटेड फॉर्म पे आया क्यू बार, ठीक, ये है। अच्छा, अब हम लोग चेक कर लेते हैं कि क्या क्या पॉइंट हो सकते हैं। जैसे इसका फ्लिप टेबल बना लेते हैं। अगर एस आर की वैल्यू क्या है तब क्यू की वैल्यू क्या होगी। एस आर देखो पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या है, एस आर में जीरो जीरो हो सकता है, ठीक, जीरो वन हो सकता है, वन जीरो हो सकता है और <clears throat> वन वन हो सकता है। ये चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन है एस आर फ्लिप फ्लॉप के, ठीक। अच्छा, अब क्या किया जाए इसको, जब ये दोनों जीरो जीरो हो जाएंगे, ठीक, दोनों जीरो जीरो हो जाएंगे तब क्या होगा, दोनों जीरो जीरो हो जाएंगे तो जीरो का बार मतलब कुछ भी चीज़ मल्टीप्लाइड बाय जीरो जीरो ही हो जाता है। फिर जीरो का बार यहाँ पे ये तो वन आ जाएगा, ये वन आ गया, आ, ये वन आया तो वन इधर गया, ये भी वन हो गया और यहाँ जीरो है, वन इंटू जीरो जीरो ही होगा, जीरो बार वन ही होगा। तो देखिए क्यू भी वन है, क्यू बार भी वन है, ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकता। तो ये जो इनपुट है वो इनवैलिड है, मतलब ऐसा इनपुट आप नैंड GATE से बना हुआ इस सर्किट में नहीं दे सकते, ये जो आउटपुट आएगा वो इनवैलिड आउटपुट आ जाएगा। उसके बाद चलते हैं आगे और अब देखते हैं कि मान लीजिए जीरो वन इनपुट है यहाँ पे, ठीक, तो जीरो वन <clears throat> इसको हम लोग मिटा देते हैं और इनपुट ले लेते हैं अपन, इनपुट हम लोग ले लेते हैं जीरो वन का, ठीक। तो यहाँ पे अपन जीरो ले लिए, यहाँ पे वन ले लिए, ये जीरो है, कुछ भी नंबर मल्टीप्लाइड बाय जीरो जीरो ही होगा, जीरो बार वन होगा, ये आ गया, वन इधर गया, <clears throat> इधर वन आया, इधर भी one, one into one one, one bar zero. तो ये बिल्कुल आपका वैलिड नंबर है और आप यहाँ पे बोल सकते हैं कि क्यू जो आउटपुट है वो आपका वन आएगा, सिंपल सवाल, ठीक। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं वन जीरो, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे इनपुट चेंज कर लेते हैं और इनपुट हम लोग ले लेते हैं वन जीरो वन, कुछ भी नंबर इंटू वन करेंगे <clears throat> तो आपका यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे तो कुछ समझ में नहीं आएगा। <clears throat> यहाँ पे देखते हैं, ये जीरो है तो जीरो इंटू कुछ भी नंबर करेंगे तो जीरो का जीरो ही रहेगा, जीरो का बार वन, तो ये आपका वन हो जाएगा। वन इधर गया, one into one one, one का बार जीरो, तो ये जीरो, बिल्कुल सही, ये जीरो होगा तो ये वन होगा, बिल्कुल सही, तो आउटपुट यहाँ पे जीरो हो गया, अच्छी बात है। अब हम लोग एक और इनपुट लेते हैं, यहाँ पे इनपुट हम लोग ले लिए एस आर में, लेट सपोज वन और वन हो गया, ठीक। वन और वन आपका आ, आ, क्या बोलते हैं इनपुट हो गया। अब क्या कर सकते हैं हम लोग, देखिए यहाँ पे हम वन वन हो गया, वन यहाँ पे देंगे तो समझ में नहीं आएगा, यहाँ पे भी वन देंगे तो समझ में नहीं आएगा। आ, जैसे यहाँ पे अपना क्यू, लेट सपोज कि ये क्यू बार है, तो ये क्यू बार है, क्यू बार इंटू वन कुछ भी करेंगे तो क्यू बार ही रहेगा, क्यू बार का वो करेंगे तो यहाँ क्यू ही आ जाएगा, ठीक। ये क्यू का क्यू ही रह जाएगा, क्यू यहाँ पे गया तो क्यू इंटू वन क्यू ही रहेगा, क्यू बार ही रहेगा। तो ये आप चाहे कुछ भी करें, वन वन इनपुट देंगे तो ये क्यू का क्यू रहेगा, क्यू बार का क्यू बार रहेगा, ये चेंज नहीं होगा, ये सेम ही सेम रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग नो चेंज बोल सकते हैं, नो चेंज, ठीक, ओके, ठीक। ये आपका ट्रुथ टेबल हो गया, ठीक। ये आपका ट्रुथ टेबल हो गया किस चीज़ का, अगर हम लोग एक लैच बनाना चाह रहे हैं, एक डिवाइस बनाना चाह रहे हैं जो दो नैंड GATE से है, जिसका एक आउटपुट से एक इनपुट को कनेक्टेड है, एक इनपुट से इसका आउटपुट से कनेक्टेड है, ठीक। ये हो गया। अब ठीक है, तो आपको ये चीज़ नैंड GATE से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग इसी को दूसरे GATE से ट्राई करके देखते हैं, वो है आपका नॉर GATE से हम लोग क्या बनाते हैं, हम लोग एक एस आर का लैच बना रहे हैं, ठीक, एस आर का लैच। अभी तो आप इतना ही समझ लीजिए कि ये क्या है, एक मेमोरी एलिमेंट है जो हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं। नॉर GATE से दिक्कत आ रही थी तो हम लोग यहाँ पे नैंड GATE या नॉर GATE से हम लोग बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पे इसको भी बना के देखते हैं, चलिए। यहाँ से आपका एक नैंड GATE के लिए आ, अच्छा नॉर GATE है, तो यहाँ पे आपका नॉर GATE आ गया। ये आपका, इससे हम लोग एक इनपुट लेते हैं, ठीक, और यहाँ पे अपन लगा देते हैं, ठीक। ये हो गया आपका, ये हो गया, आ, इसका आपका ये हो गया और यहाँ से कनेक्टेड हो गया, ठीक। ये, और यहाँ से भी एक इनपुट ले लेते हैं, वही आपका इनपुट एक एस है और एक आर है, यहाँ पे आपका आउटपुट क्यू है और यहाँ पे आउटपुट क्यू बार है, सेम टू सेम है, बस आप क्या किए नैंड की जगह नॉर लगा दिए, ठीक ठीक। अब क्या करते हैं हम लोग, आ, इसका ट्रुथ टेबल देखते हैं। ट्रुथ टेबल क्या है, देखिए चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन है। आप ज़ीरो ज़ीरो ले लीजिए, ज़ीरो वन ले लीजिए, वन ज़ीरो ले लीजिए और आपका वन वन ले लीजिए, ठीक। ये चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन आउटपुट है। अब इससे होगा क्या, इससे फ़ायदा क्या होगा, आप ये देखिए, इसको अपन ज़ीरो ज़ीरो लगा देते हैं। ज़ीरो ज़ीरो लगाए तो क्या होगा, ज़ीरो प्लस कुछ भी नंबर आएगा तो ज़ीरो से तो कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, ठीक, आ, समझ में नहीं आएगा। इसको एक काम करते हैं, क्यू बार ही ले लेते हैं। तो क्यू बार यहाँ पे आ गया, तो Q bar plus zero Q bar ही रहेगा, क्यू बार का ये क्यू, वैसे ही ये क्यू यहाँ पे आ गया तो क्यू प्लस ज़ीरो क्यू ही रहेगा, क्यू का बार क्यू बार। क्या ये चेंज होगा? कभी चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको जो कंडीशन है वो आपको ज़ीरो ज़ीरो पे ही नो चेंज कंडीशन मिल रही है, ठीक। अच्छा, अब हम लोग आगे आते हैं और अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे, इसको पहले मिटा देता हूँ आपको, ठीक, आ, ओके। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे कि हम यहाँ पे ज़ीरो वन रख दिए, ठीक। अब देखिए कोई भी नंबर को अगर आप ऐड कर, वो वन के साथ ऐड करें तो वो वन ही रहेगा, ठीक। हम्म। उसके बाद क्या होगा, वन का बार यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा और ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो होता है, ज़ीरो का बार यहाँ पे वन हो जाएगा। तो ये बिल्कुल सही है क्या, वन क्यू में होगा ये होगा। तो यहाँ पे आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि आउटपुट यहाँ पे आपका वन होगा, ठीक है। और इसके बाद चलिए हम लोग एक और कुछ आउटपुट लेके देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग ले लिए इसका आउटपुट, लेट सपोज वन और ज़ीरो है, ठीक। आ, कोई भी नंबर को अगर अपन वन से ऐड करेंगे तो वन ही होगा, वन, ठीक, वन प्लस वन का बार ज़ीरो, तो ये ज़ीरो हो जाएगा। और ज़ीरो और ज़ीरो करेंगे तो ये वन ही होगा, zero plus zero zero, zero bar one, तो ये भी बिल्कुल वैलिड है और इसका आउटपुट भी आपका ये आना चाहिए। उसके बाद क्या है, इसका हम लोग मान लीजिए ये इनपुट हम लोग दोनों में वन वन दे दिए, वन वन दे दिए, तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, आ, देखते हैं चलिए, वन है तो को, ये कोई भी नंबर जैसे वन के साथ ऐड होके वन हो जाएगा, वन बार ज़ीरो, ठीक। और ये ज़ीरो प्लस वन वन ही होगा, वन बार ज़ीरो, तो ये दोनों सेम हो सकते हैं या नहीं हो सकता, तो ये आपका इनवैलिड नंबर हो गया, ठीक, इनवैलिड। तो अगर आप पिछला नैंड और नॉर को अपन कंपेयर करें, ठीक है, नैंड और नॉर को कंपेयर करें तो देखिए वहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो पे इनवैलिड कंडीशन आ रहा था, मतलब जब दोनों आ, जो इनपुट हैं उसको अपन डिजेबल कर दिए थे तब यहाँ पे आउटपुट इनवैलिड होता था। और यहाँ पे देखिए जब दोनों को डिजेबल किए, ज़ीरो ज़ीरो कर दिए, तो आउटपुट चेंज ही नहीं हो रहा। दोनों में अंतर यही है नैंड और नॉर लैच में। देखिए यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो ज़ीरो वन है, वहाँ पे भी ज़ीरो वन था, ज़ीरो वन, आउटपुट यहाँ पे वन आ रहा था और यहाँ पे आउटपुट भी वन आ रहा है, ठीक। यहाँ पे अगर आप वन ज़ीरो देखेंगे तो आउटपुट क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। यहाँ पे भी अगर वन ज़ीरो आउटपुट देखेंगे तो आउटपुट ज़ीरो आएगा, सेम नैंड और नॉर में। वन वन में यहाँ पे नो चेंज हो रहा था और यहाँ पे इनवैलिड कंडीशन। तो ये जो दो कंडीशन है यही आपस में बस चेंज होते हैं, चाहे आप एस आर लैच को नैंड से बनाएं चाहे नॉर से बनाएं। तो आ, हम्म ये जो एस आर लैच है आपका, ठीक, चाहे नैंड से बने चाहे नॉर से, कई बार इंटरव्यू में ऐसे क्वेश्चन भी पूछते हैं कि अगर आपको एक लैच दिया हुआ है उसमें इनपुट आपको दे रहा है वन ज़ीरो, तो आपका आउटपुट क्या आएगा। तो आपको ये बोलना चाहिए कि सर ये पता, पहले पता चल जाए कि कौन सा टाइप का लैच है, नैंड है या नॉर है, क्योंकि आप चाहे ज़ीरो वन दें चाहे वन ज़ीरो दें आउटपुट सेम रहेगा, वो तो ठीक है, चाहे ज़ीरो वन दे चाहे वन ज़ीरो दे आउटपुट सेम रहेगा। लेकिन आ, अगर आपका ज़ीरो ज़ीरो हो या वन वन है, अगर सेम इनपुट है ज़ीरो ज़ीरो या वन वन, यहाँ पे आउटपुट आपका थोड़ा चेंज हो रहा है, ठीक है। लैच को हम लोग मेमोरी एलिमेंट की तरह भी यूज़ करते हैं, ठीक है। और जनरली इसको यूज़ इसलिए भी किया जाता है ताकि हम लोग जैसे स्विच कीबोर्ड वगैरह में जो स्विच होते हैं वो बाउंस बैक ना करें, उन उस पर्पस के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग देखते हैं कि आपका जो एस आर फ्लिप फ्लॉप वाला सेगमेंट है, एस आर फ्लिप फ्लॉप वाला सेगमेंट आपका क्या कहता है, क्योंकि लैच तो हो गया। तो चलिए हम लोग अब एस आर फ्लिप फ्लॉप में देखते हैं कि फ्लिप फ्लॉप में क्या चीज़ें होती हैं। ओके, देखिए एस आर फ्लिप फ्लॉप में बेसिकली ये है कि इसको भी हम लोग नैंड और नॉर GATE से बनाने वाले हैं, बट ये इसमें क्या है कि आपको क्लॉक SIGNAL भी आपको मिलेगा, ठीक। तो आप इसको थोड़ा सा सर्किट को देखिएगा तो आप समझ पाएंगे कि इसका सर्किट कैसा है। आपका देखिए पहले जो लैच था वो कैसा था, आपका नैंड का ये लैच था, ठीक, और यहाँ से जो आउटपुट आया था वो आपका यहाँ पे इनपुट में चला गया था, और यहाँ का जो आया था, ठीक, ये, अच्छा, आ, उसके बाद यहाँ से एक इनपुट आया था ये, ठीक, ये आपका Q था, ये आपका Q बार था, ये आपका S था, ये आपका R था, और ये हमारा लैच था। अच्छी बात है। अब क्या करना है, आ, यहाँ से अपने को थोड़ा सा दिक्कत आ रही है। क्या दिक्कत है कि नैंड से बनाते हैं तो हमारा कुछ आउटपुट जो है ज़ीरो ज़ीरो या वन वन में दे तो इनवैलिड हो जाता है या नो चेंज आ जाता है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग एक <clears throat> clock से इसको पास कराते हैं। जैसे यहाँ पे एक आपका आ, ये आपका नैंड है, नैंड का आउटपुट को अपन डायरेक्ट कनेक्ट कर देते हैं और यहाँ से हम लोग ले लेते हैं, इसको S बोल देते हैं। वैसे ही यहाँ पे हम लोग एक इसको कनेक्ट कर देते हैं और ये वाला जो है ये आपका R है, ठीक। और इन दोनों को इसका जो एक इनपुट है, इसका जो दोनों का एक इनपुट है, इसको हम लोग क्लॉक से जनरेट कर देते हैं, क्लॉक, ठीक। अब ये जो सर्किट है ये कैसे काम करेगा इसका हम लोग आउटपुट देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक क्लॉक का वो बना दिए, ठीक, क्लॉक का, ठीक।
ओके, उसके बाद आपका एस आ गया, ये एस है और ये आपका आर है, ठीक। और उसके बाद आपका जो आउटपुट है वो आपका जैसे ये क्यू है, ठीक। तो यहाँ पे अपन इसको लिखते हैं कि ये जो इसका नेक्स्ट टर्म होगा क्यू एन प्लस वन, वो हम लोग यहाँ पे देखते हैं क्यू एन प्लस वन। तो देखिएगा, चलिए इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा कैसे बन रहा है यहाँ पे। आ, अगर क्लॉक ज़ीरो है, ठीक है, क्लॉक ज़ीरो है, क्लॉक ही ज़ीरो है, तो ज़ीरो से कुछ भी नंबर अपन मल्टीप्लाई करेंगे एस में, जो भी होगा वो ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे जो भी मल्टीप्लाई करेंगे आर से वो ज़ीरो हो जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पे कुछ मतलब नहीं हो रहा है, चाहे एस का कोई मतलब नहीं है, आर का कोई मतलब नहीं, एस चाहे ज़ीरो हो वन हो, उसे कोई लेना देना नहीं। ये ज़ीरो का बार वन ही होना है, इसको ज़ीरो बार वन ही होना है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या है कि आ, चाहे कुछ भी हो एस आर में, चाहे क्लॉक अगर ज़ीरो है, देखिए क्लॉक अगर ज़ीरो है तो यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो चला गया, एस कुछ भी होगा कोई फ़र्क पड़ेगा, ये ज़ीरो बार वन ही होना है, इसको ज़ीरो बार वन ही होना है। अगर ये वन वन हो गया तो वन वन में आप लोग पता है एस आर लैच में अगर नैंड वाला सर्किट है, देखिए ये नैंड वाला सर्किट है, इसमें जब वन वन होगा तो सर्किट क्या आया था, नो चेंज ही आया था, है ना। तो नो चेंज होगा मतलब जो भी क्यू एन प्लस वन, मतलब अगर ये क्यू एन पहले वाला जो क्यू एन है, नेक्स्ट वाला जो स्टेट स्टेट आएगा, जो आउटपुट आएगा वो प्रीवियस ही आएगा, क्योंकि चेंज तो हुआ ही नहीं है। तो ये क्यू एन प्लस वन आपका क्यू एन ही होगा। इस बात को थोड़ा सा समझिएगा क्योंकि ये इनपुट बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हर चीज़ यहाँ पे इनपुट पे टिका हुआ है और क्वेश्चंस आते भी हैं। अच्छा चलिए अब हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पे हम लोग दूसरा लेते हैं, क्लॉक को वन ले लेते हैं। क्लॉक को वन ले लिए तो हम लोग दो पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या है, ज़ीरो वन वन ज़ीरो और वन वन, ये है, ठीक। और क्लॉक में आपका वन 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 है, ठीक, ये है। अब हम लोग देखते हैं आउटपुट, क्या क्या आउटपुट आता है। आउटपुट ये आता है यहाँ पे कि आपका ठीक ज़ीरो ज़ीरो है, ज़ीरो ज़ीरो रख के देखें, चलिए ज़ीरो ज़ीरो हम लोग यहाँ पे रख के देखते हैं, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो है, क्लॉक वन है तो ये आपका वन ही हो गया, अच्छी बात है। जो भी वन से मल्टीप्लाई होगा वो कोई वो वाले नंबर से मैटर करेगा। तो ये ज़ीरो इंटू वन ज़ीरो है तो ज़ीरो बार वन हो गया, ये भी ज़ीरो है, ज़ीरो इंटू वन ज़ीरो हो गया, ज़ीरो बार वन हो गया। अब यहाँ पे आप ये बताइए कि यहाँ पे फिर से आपको कुछ मिलेगा क्या? वही मिलेगा, क्यू जो भी नंबर लेंगे Q bar into one Q bar ही रहेगा, फिर ये क्यू ही जाएगा, तो कोई भी यहाँ पे चेंज नहीं होगा, यहाँ पे क्यू एन ही रहेगा, मतलब प्रीवियस जो स्टेट है वही स्टेट को होल्ड ऑन करके रखेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक काम करिए, इसको चेंज कर लीजिए, यहाँ पे इसको चेंज करिए, ठीक, ज़्यादा हो गया, इसको अपन ये ठीक। अब इसको अपन एक काम करते हैं, ज़ीरो वन कर लेते हैं, ठीक। ज़ीरो वन हो गया। अब ज़ीरो वन में क्या है, देखिए क्लॉक अगर जो भी क्लॉक वन है, मान लीजिए वन क्लॉक है, तो वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो बार वन हो जाएगा। वन इंटू वन है वन, वन बार ज़ीरो। अब यहाँ पे ये कंडीशन है वन ज़ीरो का। वन ज़ीरो का कंडीशन याद है आपको क्या है? आ, कोई भी जैसे यहाँ पे क्यू बार है तो क्यू बार है, यहाँ पे जो भी मल्टीप्लाई होगा क्यू बार से क्यू बार ही रहेगा, फिर यहाँ पे क्यू आ जाएगा, ठीक। और ये क्यू इंटू ज़ीरो अगर आप देखें, क्यू इंटू ज़ीरो अगर आप देखें तो ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो बार वन, तो ये वन हो जाएगा। और यह one into one, one bar zero, मतलब यहाँ पे क्यू जो आउटपुट है वो आपका ज़ीरो आने वाला है, ठीक। अच्छा, अब यहाँ पे हम लोग एक काम करते हैं, चेंज करते हैं, चेंज चेंज चेंज, ठीक, चेंज चेंज चेंज, यहाँ पे चेंज करते हैं। आ, मेरे पास तो यहाँ पे चलिए वो इरेजर मतलब इरेज हो जा रहा है, लेकिन आप लोग को सॉल्व कर करके देखना होगा। वन ज़ीरो रख देते हैं, वन ज़ीरो रखे। यहाँ पे देखिए क्लॉक वन वन है, one into one one, one bar zero, और one into zero zero bar one, ये वन हो गया। अब आप देखिए कोई भी number multiplied by zero zero ही होता है, zero bar one, one into one one, one bar zero, तो ये आपका वन ज़ीरो आ जाएगा, क्यू में आपका वन आ जाएगा। और इसका अगर अपन वन वन करें, ठीक, यहाँ पे अगर अपन वन वन करते हैं, वन, यहाँ पे हम एक काम करते हैं, यहाँ पे हम वन वन रखते हैं, तो देखिए यहाँ पे क्लॉक भी वन है, ये भी वन है, one into one one bar zero, one into one one, one bar zero, ठीक। तो ज़ीरो है। अब यहाँ पे क्यू बार है, Q bar into zero zero ही रहेगा, zero bar one, one into zero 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 bar one. क्या ये पॉसिबल हो सकता है? नहीं पॉसिबल हो सकता। तो यहाँ पे ये जो कंडीशन है वो आपका इनवैलिड कंडीशन कहलाएगा। तो एस आर फ्लिप फ्लॉप की कहानी में आप देखिए, यहाँ पे आपको नो चेंज वाला कंडीशन दिख रहा था, जो आपको क्लॉक चाहे ज़ीरो हो चाहे वन हो, अगर ये ज़ीरो ज़ीरो है या फिर ये कोई भी अगर क्लॉक ज़ीरो है तब तो कंसीडर ही नहीं करेंगे, वन है तो अगर ज़ीरो ज़ीरो है तब ये आपका प्रीवियस स्टेट को होल्ड करके रखता है, नहीं तो आपका रीसेट कंडीशन है, एक सेट कंडीशन है और एक इनवैलिड कंडीशन है, ठीक। तो आपको ये समझना है कि अगर क्लॉक आपका ज़ीरो है, क्लॉक ज़ीरो है तो इररिस्पेक्टिव ऑफ इनपुट आपका आउटपुट will be previous state में ही रहने वाला है, ठीक है। तो वो एक मेमोरी की तरह एक्ट करेगा। अगर क्लॉक वन है और दोनों इनपुट ज़ीरो ज़ीरो हैं तो भी वो प्रीवियस स्टेट या उसको होल्ड करके रखने वाला है, ठीक। अच्छा, अब हम लोग एक काम करते हैं, इसको और GATE से पास कराने की कोशिश करते हैं, सॉरी नॉर GATE से, कि एस आर फ्लिप फ्लॉप आपका नॉर GATE से कैसा होता है। नॉर GATE आपको ट्रूथ टेबल से समझ में तो आ रहा होगा कि अगर ये होल्ड करके रख रहा है इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ये मेमोरी की तरह काम करने वाला है, और मेमोरी की तरह काम किया मतलब <clears throat> और Q है, एक आउटपुट है, एक बिट को स्टोर करके रखेगा, तो हम लोग पढ़ तो यही रहे ना कि हम कैसे एक बिट को हम स्टोर करा सकते हैं, तो ये आपको यहाँ से मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद चलिए नॉर GATE से इसको करने की कोशिश करते हैं। तो नॉर GATE आपका देखिए यहाँ से आपका ये है, ठीक, और यहाँ से ये आपका कंडीशन है, ठीक है, ये है, यहाँ से ये ये हो गया, ठीक, ठीक है, ये ये तो हमारा था ही, Q था, Q बार था, ठीक। इसमें अब क्या किए हम लोग, यहाँ पे अब एंड GATE लगा देते हैं, चलिए, ठीक, एंड GATE से हम लोग इसको पास कराते हैं। हम्म एंड GATE से पास करा दिए, इसका एक इनपुट अपन S दे दिए, इसका एक इनपुट अपन R दे दिए, और यहाँ पे हम लोग क्लॉक से पास कराए, क्लॉक, ठीक है, ओके। अब इसका ट्रूथ टेबल हम लोग देखते हैं, S R Q N plus one, ठीक है। आ, और क्लॉक भी तो देखना पड़ेगा अपन को, तो क्लॉक का है, देखिए अगर क्लॉक ज़ीरो है तो कोई भी स्टेट आपको देखने की ज़रूरत नहीं, अगर क्लॉक ज़ीरो है तो ये जो है आपका ज़ीरो ही हो जाएगा, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक, ज़ीरो ज़ीरो, और ज़ीरो ज़ीरो हुआ इसका मतलब ये है कि देखिए क्यू बार प्लस ज़ीरो तो क्यू बार ही रहेगा, क्यू बार का ये क्यू हो जाएगा, और क्यू का प्लस ज़ीरो क्यू, क्यू का क्यू बार, तो ये अपने प्रीवियस कंडीशन को होल्ड करके रखे रहेगा, साफ बात है। अगर क्लॉक वन है और अब पॉसिबल कॉम्बिनेशन देख लेते हैं, वन ज़ीरो वन वन, ये आपका वन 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 क्लॉक वन है। अब आप देखिए ज़ीरो ज़ीरो है तो आप कर लीजिए यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो कर लीजिए, ठीक। आ, इसको अपन दूसरे पेन से कर लेते हैं, चलिए रेड पेन से करते हैं, ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो ज़ीरो है तो ज़ीरो अगर अपन किए तो क्या होगा, देखिए कोई भी नंबर जैसे क्लॉक आपका वन है, क्लॉक आपका अब वन है, ठीक, one into zero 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 ही हो जाएगा, वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो ही हो जाएगा। फिर ये वही बात है कि इसको एज इट इज़ होल्ड करके रखे रहेगा, तो ये क्यू एन को ही होल्ड करके रखे रहेगा। उसके बाद चलिए अब ग्रीन से दिखाते हैं। अब कंडीशन क्या है, ये ज़ीरो वन है, तो ज़ीरो वन है तो देखिए, और क्लॉक क्या है आपका, क्लॉक तो आपका वन ही वन है, क्लॉक आपका वन है, zero into one zero zero ही आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पे आ जाएगा वन इंटू वन वन, ठीक, तो यहाँ पे आपका वन आ जाएगा। अब आप देखिए कोई भी नंबर को अगर आप वन से ऐड कराते हैं तो आप वो वन हो जाता है, वन बार ज़ीरो तो ये ज़ीरो हो जाएगा, और फिर zero plus zero zero, zero बार वन, तो ये आपका वन और ज़ीरो, ये आपका वन ही हो जाएगा, ठीक। ये हो गया आपका क्यू एन हो गया, क्यू एन हो गया, ये आपका वन हो गया। अब आप इसी में और ब्लू से कर लेते हैं, चलिए। वन वन है और यहाँ पे ज़ीरो है, ठीक, वन और ज़ीरो, वन और ज़ीरो, चाहे क्लॉक आपका वन वन है तो आउटपुट यहाँ पे वन आएगा, और वन इंटू ज़ीरो है तो आपका आउटपुट यहाँ पे ज़ीरो आएगा। वन, कोई भी नंबर को अगर वन से ऐड कराएंगे तो वन हो जाएगा, वन बार ज़ीरो, ठीक है, ये ज़ीरो हो गया। और ज़ीरो प्लस ज़ीरो कराएंगे तो ज़ीरो ज़ीरो बार वन हो जाएगा, तो ये बिल्कुल सही है, तो यहाँ पे आउटपुट आपका ज़ीरो आ जाएगा, ठीक। और last but not the least हम लोग करते हैं वाइट कलर से, आ, दोनों वन वन है, तो दोनों वन वन कंडीशन पे है, वन इंटू वन वन, ठीक, वन इंटू वन वन, ये भी वन वन है। अब कोई भी नंबर वन से ऐड करेंगे वन वन बार ज़ीरो, और ये zero plus one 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 bar zero, तो ये दोनों ज़ीरो ज़ीरो हो सकता है क्या? दोनों ज़ीरो ज़ीरो नहीं हो सकता, तो ये इनवैलिड कंडीशन आ गया। तो अब देखिए आप इसको कंपेयर करके चलिए नैंड को और नॉर को, दोनों वन वन होता था तो इनवैलिड होता था, दोनों one one invalid. One zero में आउटपुट ज़ीरो आना चाहिए, वन ज़ीरो में आउटपुट यहाँ पे देखिएगा एस आर में वन ज़ीरो में आउटपुट वन आ रहा है, यहाँ पे यहाँ सेट हो जा रहा है, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे वन ज़ीरो में आपका रीसेट हो रहा है, ठीक। यहाँ पे आप देखिए ज़ीरो वन में आपका रीसेट हो रहा है, यहाँ पे ज़ीरो वन में सेट हो रहा है, और ज़ीरो ज़ीरो में आपका क्यू एन है और ज़ीरो नो चेंज, यहाँ पे भी ज़ीरो ज़ीरो में नो चेंज है, ठीक। तो आपका आ, चाहे मतलब आपका बेसिकली चाहे नैंड GATE से बनाए हैं और नॉर GATE से बनाए हैं, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि नैंड और नॉर में आ, दोनों में बाकी तो ठीक है, चाहे क्लॉक ज़ीरो रहे या वन के बाद ज़ीरो ज़ीरो हो जाए या वन वन हो जाए, आउटपुट सेम आ रहा है, क्यू एन और इनवैलिड आ रहा है। अभी दो, क्योंकि फ्लिप फ्लॉप अपन को बनाना है और एक कॉमन ट्रुथ टेबल अपन देखते हैं, तो अपन एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे जो नॉर GATE है इसका जो आउटपुट है उसको सेम लाने के लिए अपन एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे अपन क्यू बार लिख लेते हैं और यहाँ पे क्यू लिख लेते हैं। दोनों में बस इतना अंतर है, नैंड वाला जो GATE है ये जो नैंड से बना है और नॉर से बना है, तो इसमें यहाँ पे नैंड लिए हैं, यहाँ पे एंड लिए हैं, और यहाँ पे आउटपुट आपका क्यू बार और क्यू ले लिए, जिससे आपको ये हो गया कि यहाँ पे जो क्यू बार वाला आउटपुट है वो आपका जैसे क्यू था तो आउटपुट यहाँ पे आपका वन था, क्यू बार यहाँ पे आउटपुट आपका ज़ीरो हो जाएगा, और ये ज़ीरो था तो ये आपका आउटपुट वन हो जाएगा, सिंपल सा बात। और अगर इस टेबल को आप देखेंगे तो ये हूबहू इस टेबल से मैच करता हुआ टेबल है। बस आपको करना क्या है, ऊपर में आपको क्यू बार लिखना है, नीचे में आपको क्यू लिखना है, मतलब जस्ट उसका आउटपुट आप जहां से लें वहां से आप आउटपुट ले सकते हैं, ठीक। तो ये आपका स्टेट हो गया नैंड और नॉर से। इसका अब हम लोग क्या करते हैं, ट्रंकेटेड वो बनाते हैं कैरेक्टरिस्टिक टेबल। तो यहाँ पे आपको मैं कैरेक्टरिस्टिक टेबल बना के बताता हूँ। कैरेक्टरिस्टिक टेबल, Characteristic table. Characteristic table में क्या है देखिए, यहाँ पे एस ले लिए, यहाँ पे आर ले लिए और यहाँ पे आपका क्यू एन प्लस वन। अब आपको जो याद रखना है वो आपको यही टेबल याद रखना है, बाकी सब टेबल आप भूल जाइए, ये याद रखिए एस आर, ठीक है। ये दो पॉसिबल कंडीशन, जीरो जीरो है, जीरो वन है, वन जीरो है और वन वन है। अपन ये मान के चल रहे हैं कि क्लॉक आपका वन के स्टेट में ही है, ठीक, वन के स्टेट में है। तो अब आउटपुट क्या आएगा, देखिए दोनों अगर जीरो जीरो रहता है तो क्या होता है, आउटपुट नो चेंज वाला स्टेट आ जाता है, ठीक है। तो जो भी क्यू एन था वही क्यू एन प्लस वन में चला जाएगा। जैसे ही जीरो वन होगा तो जीरो वन में आप यहाँ पे देखेंगे तो जीरो वन में आउटपुट क्या है, जीरो है, और यहाँ पे भी आउटपुट जीरो है, तो जीरो वन में आपका ये रीसेट हो जाता है, तो आउटपुट आपका जीरो हो जाता है, ठीक। इसको हम रीसेट बोलते हैं। आ, ये वाला जो कंडीशन है इसको हम लोग होल्ड कंडीशन बोलते हैं, ठीक। ये वन जीरो है तो वन जीरो में क्या आता है, देखिए यहाँ पे वन होता है, वहाँ पे भी वन, तो ये आपका आ जाता है सेट कंडीशन, ठीक। और वन वन में दोनों में इनवैलिड हो रहा था, तो ये आपका इनवैलिड कंडीशन है। तो ये जो फाइनल है ये आपका ट्रंकेटेड ट्रूथ टेबल है जो आपका एस आर फ्लिप फ्लॉप का होता है, एस आर फ्लिप फ्लॉप का। फुल फ्लेजेड अगर आप करेंगे, मतलब ये तो ट्रंकेटेड है, इसको अपन ट्रंकेटेड बोलते हैं। अगर आपको फुल फ्लेजेड उसमें जाना है फ्लिप फ्लॉप में, तो आप क्या करिए, एस लीजिए, आर लीजिए, उसके बाद आप क्या लीजिए, क्यू एन लीजिए और फिर क्यू एन प्लस वन लीजिए, ठीक। ये आपका हो जाएगा फुल फ्लेजेड फ्लिप फ्लॉप। इसमें आप जीरो जीरो ले लीजिए और इसको आप ले लीजिए जीरो, ठीक। इसमें पॉसिबल कॉम्बिनेशन ले लीजिए zero zero one, zero one zero, zero one one, ठीक, one zero zero, one zero one, one one zero और वन वन वन, ये पॉसिबल कॉम्बिनेशन है, ठीक। अब क्या होता है देखिए, यहाँ से अगर अपन जीरो जीरो लेते हैं, ठीक, जीरो जीरो, तो जीरो जीरो में आपका जो भी क्यू एन था वो होल्ड में हो जाता है, मतलब जो भी क्यू एन था वो होल्ड में हो जाता है, जो भी क्यू एन था वो होल्ड में हो जाता है, वही आउटपुट आ जाता है, ठीक। उसके बाद आप देखिए चाहे जीरो वन होगा तो रीसेट हो जाएगा, चाहे जीरो वन होगा तो चाहे ये कुछ भी हो ये रीसेट ही होना है उसको, वन जीरो होगा तो उसको सेट ही होना है, ठीक। और वन वन होगा तो इनवैलिड कंडीशन आ जाएगा, तो ये इनवैलिड इनवैलिड कंडीशन, तो फाइनली जो क्यू एन प्लस वन कुछ इस प्रकार बनेगा। अब क्यू एन प्लस वन को हम लॉजिक एक्सप्रेशन से अगर समझाना चाहें तो आपको मैं यहीं पे बता देता हूँ, इसका क्या बना लीजिए, के मैप बना लीजिए, ठीक। ये आपका के मैप बना लेते हैं इसका, ठीक। इसमें अपन ले लेते हैं, एक में एस ले लेते हैं, एक बार आर और क्यू एन ले लेते हैं, ठीक। तो आपका एस बार और एस हो जाएगा, R bar Q N bar, R bar Q N, R Q N bar और आपका आर Q N, यही हो जाएगा। इसमें पॉसिबल कहाँ कहाँ पे, ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो, फिर वन वन और आपका एक्स और एक्स, ठीक। अब आप पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या बनाए, पहले क्वाड ऑक्टेट बना क्या, नहीं बना, फिर क्वाड बना क्या तो हाँ इससे बन सकता है, फिर पेयर इससे भी बन सकता है। तो अपन एक काम करते हैं, लिख देते हैं, यहाँ पे आ गया आपका क्यू, और ये आउटपुट किसका है, क्यू एन प्लस वन का, ये आपका आउटपुट आ गया S plus R bar Q N, यही है। तो ये एक्सप्रेशन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तो डायरेक्ट आपको चार ऑप्शन दे के पूछा जाता है कि आप सीधा एस आर फ्लिप फ्लॉप का वो बताइए, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बताइए। तो ये जो इक्वेशन है वो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है जो आपका यहाँ से आया है, S plus R bar Q N, ठीक। अच्छा, इसमें बस ये याद रखिएगा कि एस और आर दोनों की वैल्यू सेम टाइम पे वन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो तो इनवैलिड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोगों को प्रॉपर ट्रुथ टेबल देगा। अब हम लोग देखते हैं कि एक्साइटेशन टेबल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। चलिए, तो इसमें हम लोग देखते हैं एक्साइटेशन टेबल। एक्साइटेशन टेबल तो आप समझते होंगे नाम से, अगर आप समझना चाहें तो एक्साइटेशन मतलब एक्साइट कौन करता है, इनपुट एक्साइट करता है। तो यहाँ पे ये जो हम लोग इसमें खोजने वाले हैं वो इनपुट के हिसाब से खोजने वाले हैं, आउटपुट को मद्देनज़र। मतलब अगर आपको आ, ये Q N output Q N है और इसका जो नेक्स्ट वर्जन है वो क्यू एन प्लस वन है, ये अगर अपन को मालूम है तो आप इसका इनपुट खोजा जा सकता है। तो देखिए इसका पॉसिबल कॉम्बिनेशन ले लेते हैं, zero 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 one one zero और वन वन, ये चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन है। इसके बेसिस पे अगर आपको देखना है तो देखिए यहाँ पे आप कोई वैल्यू को मान लीजिए, चलिए यहाँ पे आप देखते हैं, चलिए ज़ीरो ज़ीरो है, क्यू एन और क्यू एन, देखिए क्यू एन ज़ीरो है और Q N plus one zero है, ठीक। ये आपका कब किस कंडीशन में होगा, देखिए ये क्यू एन और क्यू एन प्लस वन है, तो आप यहाँ देखिए ज़ीरो का ज़ीरो होना और क्या है, ज़ीरो का ज़ीरो होना ना, तो Q N plus one zero का ज़ीरो होना। बाकी और कोई कंडीशन है क्या, और कोई कंडीशन ऐसा नहीं है जो ज़ीरो का ज़ीरो है। इस कंडीशन में देखिए और इस कंडीशन में देखिए, ये क्या आ रहा है, ज़ीरो एस तो ज़ीरो है, आर ज़ीरो है या वन है, तो आप यहाँ पे लिखिए एस तो आपका ज़ीरो है, आर का नहीं पता, चाहे ज़ीरो भी होगा या वन भी होगा, हम यही आउटपुट आना है। क्यू एन आपका ज़ीरो से वन हो रहा है, ठीक, क्यू एन ज़ीरो से वन हो रहा है तो इसको अपन दूसरे पेन से दर्शाते हैं, हरे पेन से। क्यू एन ज़ीरो से वन हो रहा है तो ज़ीरो से वन हो रहा है, ठीक। और यहाँ पे ज़ीरो से वन होने वाला जो कंडीशन है, आ, ज़ीरो से वन वाला कंडीशन क्या है, वन ज़ीरो ही कंडीशन है। तो यहाँ पे अपन एक काम करते हैं, यहाँ पे अपन लिख देते हैं वन ज़ीरो, ठीक है, एक मिनट ना, वन ज़ीरो, यहाँ पे अपन लिख देते हैं वन ज़ीरो, ठीक। वन ज़ीरो वाला कंडीशन कब है, दूसरे पेन से दर्शाते हैं पीले से, वन ज़ीरो वाला, वन ज़ीरो वाला, ये वाला कंडीशन वन ज़ीरो वाला, और कोई कंडीशन है क्या, नहीं है। तो वन ज़ीरो वाला में ज़ीरो वन है आउटपुट, तो यहाँ पे अपन ज़ीरो वन आउटपुट लिख देते हैं, ठीक। और वन वन कब है, वन वन कब है, वन वन अपन लाल से दर्शाते हैं, वन का वन इस कंडीशन में भी है, वन का वन इस कंडीशन में भी है। अब इसमें देखिए ज़ीरो ज़ीरो है और यहाँ पे वन ज़ीरो है, मतलब आर तो फिक्स है, एस का पता नहीं, तो यहाँ पे एस का पता नहीं है, आर तो फिक्स है, वो है आपका ज़ीरो, ठीक। तो मोस्ट पॉसिबल जो कॉम्बिन वो है एक्साइटेशन टेबल, वो ये है कि आउटपुट से आप इनपुट को निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक। इसका अगर हम स्टेट डायग्राम भी बनाना चाहें तो स्टेट डायग्राम भी बन जाएगा। यहाँ पे अपन करते हैं स्टेट डायग्राम, ठीक। स्टेट डायग्राम, स्टेट डायग्राम में क्या होता है, लेट सपोज यहाँ पे दो ले लेते हैं अपन ज़ीरो, ठीक है, और यहाँ पे अपन ले लेते हैं वन, दो है, ज़ीरो है या वन है। अब देखिए ज़ीरो से ज़ीरो अगर आना है, ज़ीरो से ज़ीरो ही आना है, ज़ीरो से वापस ज़ीरो ही आना है, तो उस कंडीशन में आप क्या करिए, एस को आप ज़ीरो रख दीजिए और आर को आप एक्स रख दीजिए, यही है, ठीक। उसके बाद आपको आता है ज़ीरो से वन में जाना है, ज़ीरो से अगर आपको वन में जाना है तो आपका क्या क्या पॉसिबल कॉम्बिनेशन है, एस इक्वल टू वन होना चाहिए, आर इक्वल टू ज़ीरो, ठीक। आ, उसके बाद अगर आपको वन से ज़ीरो में जाना है, वन से ज़ीरो में जाना है तो आपको क्या पॉसिबल कॉम्बिनेशन है कि आपका एस की वैल्यू ज़ीरो होना चाहिए, आर की वैल्यू वन, ठीक। और अगर आपको वापस वन से वन की तरफ जाना है तो आपका एस की वैल्यू एक्स और आर की वैल्यू ज़ीरो। ये है आपका पॉसिबल क्या बोलते हैं स्टेट डायग्राम, ये है आपका एक्साइटेशन टेबल। देखिए एस आर फ्लिप फ्लॉप की यही एक प्रॉब्लम है, अगर आप देखें कैरेक्टरिस्टिक टेबल में अगर आप देख रहे हैं तो आपको ये है कि इसमें एक इनवैलिड स्टेट आ जा रहा है। इनवैलिड स्टेट जो है आपका एस आर फ्लिप फ्लॉप में है जब दोनों इनपुट आपका लॉजिक वन में होता है तब, ठीक है। और इसी देखिए बाकी सब तो ठीक है, चाहे ज़ीरो ज़ीरो होगा तो वो होल्ड करके रखे रहेगा, ज़ीरो वन होगा तो रीसेट, वन होगा तो सेट, और वन वन होगा तो इनवैलिड हो जाता है। इससे बचने के लिए हम लोग ये जो सेट रीसेट फ्लिप फ्लॉप है इससे इससे करने के लिए अब हम लोग नेक्स्ट जो फ्लिप फ्लॉप यूज़ करेंगे वो है जे के फ्लिप फ्लॉप, ठीक। तो वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डील करेंगे। इस लेक्चर के लिए हम लोग इतना ही काफ़ी रखते हैं। सभी को आपको हैप्पी दीपावली, और अगले क्लास में जे के फ्लिप फ्लॉप देखेंगे। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा होगा तो आप ज़रूर इस लेक्चर को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा जितने प्लेटफॉर्म हो सकते हैं, और कमेंट ज़रूर करिएगा अगर आपको जो भी डाउट होगा या जो भी।